Hello student, Welcome to our YouTube channel coaching भारती, जैसा कि हमने last video में जो मैंने आपको बताया था, square and square root की third वाली exercise हमने पढ़ ली थी, यह हमारी square and square root की last वाली exercise होने माली है, तो इस वाली exercise में बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हमें square root find out करना सीखना है, जिसमें हम division method से आपको square root find out क करना सिखाएंगे, तो इसमें जो division method है, उसमें आपको सबसे पहले उसका छोटा सा concept आप सभी बच्चों कहाना चाहिए कि किस तरीके से हमें division method यूज करना है, तो division method के लिए सबसे पहले आपको square root learn होने चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था, 2 multiply by 2, 4 होता है, ऐसे 3 multiply by 3, 4 multiply by 4, ऐसे आपको याद आपने hopefully कर लिए होगे, जैसे कि मैंने आपको last video में भी सारे के सारे square root आपको learn कराने का काम किया था, तो बच्चों आपको क्या करना है, इसमें जैसे सबसे पहले वाला question आपको दिया, 2304, 2304, 2304, तो इसको square root में कैसे करेंगे, 2304 में सबसे पहल कर लेगे, सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें pair बनाने पटते हैं, pair कैसे बनाने है, हमेशा जैसे मैंने उपर की तरफ दो बार लगाए, इसका मनलब कैसे हुआ, आपको हमेशा इस वाले direction में बार लगाने है, हमेशा दो डिजिट का एक बार लगाए, क्योंकि हमें square root निकालना है, दो डिजिट का बार क्यों लग रहा है, क्योंकि हमें square root निकालना है, कि दो बार लगे रहते हैं, दो डिजिट का pair बनता है, तो इसलिए हमने क्या करा, दो डिजिट के उपर भी क्या लगाया, बार लगाया, ऐसे हमने क्या करा, नेक्स टाइम भी दो कारोट करेंगे तो जैसे 20 30ー4 है हमारे पास तो इस रूह यह हमारे पास 23 तो कि परıldए यह पर आकर अगर टेबल पढ़ना है तो टू इंकु टू पढ़ना है तो इंकु ट्री का टेबल पढ़ना है तो फॉर कर टैबल पढ़ना है तो 4 into 4 ही पढ़ना है, 5 का टेबल अगर पढ़ना है, तो 5 into 5 पढ़ना है, ये बात आपको ध्यान रखने है, तो जैसे हमको 23 के पास जाना है, 23 के पास जाना है, तो देखो 2 into 2 तो 4 हुआ, 3 into 3 9 हुआ, 4 into 4 16 हुआ, ऐसे 5 into 5 कितना हो जाएगा, 25, जो कि हमारा 23 से क्या हो जाएगा, जादा हो जाएगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, 4 into 4 के पास ही रहना पड़ेगा, समझ में आगे इतनी बात, तो यहाँ पर कितना लिख देंगे, 4 into 4, इधर 4 लिखेंगे, 4 into 4 कितना आता है, 16 आता है, और जब हमारे पास 13 में से 6 माइनस हो जाएगे, 13 में से 6 माइनस हो उसके बाद जब हम 4 प्लस इसमे क्या कर लेंगे जैसे यहां पे इतना pair note हो गया है अब हम 4 प्लस 4 को जब हम प्लस करेंगे ये दूसरे step कर रहे हैं अब दूसरे step में 4 प्लस 4 करेंगे तो कितना जाएगा हमारे पास 8 आ जाएगा बच्चो जब हमारे पास 4 प्लस 4 8 आ जाएगा देखो 4 इंटू 4 करके तो 16 इधर आया यह बाद ध्यान लगना और इनको हमारे दूसरे step में इनको add करना होता है तो 4 प्लस 4 कितना है 8 आया अब 8 के साथ मैं कितने का multiply करू 8 के साथ मैं कितने का multiply करू कि मेरे पास यह 704 आ जाए समझना मेरी बात 8 का multiply 8 की बराबर में ऐसा मैं कौन सा number यहाँ पे लिखू कि यह 704 आ जाए तो मेरे को कितने से multiply करना पड़ेगा अब देखो इसके last में कितना है 4 है इसके last में कितना है कि यूनिट डिजिट हमें कैसे गैच करना है अब यार एक बाव बता एटी टू टू जा तो हमारे पास 704 नहीं होते है अगर तुम यहां पे टू लिखोगे तो यहां पे भी आपको कितना लिखना पड़ेगा तो यह तो 704 नहीं आएगा फिर आप क्या करोगे 80 कि यह मल्टिप्लाई वाई कितना करेगी 704 अब यूनिट डिजिट पे दूसरे नंबर कौन सा है हमारे पास जिसमें 4 आता है दूसरा नंबर कौन सा है 8 है तो हमें कितना लिखना पड़ेगा 8 तो 88 जा 88 जा कितने होते है 704 ही होते है तो 48 हो जाएगा उधर और इधर कितना ज जाएगा हमारे पास इसका 0 बज जाएगा तो आप इसका जो फाइनल अंसर है इस तरीके से अपने एक्जाम में लिख सकते हैं कि भई इसका जो आएगा 2304 जो होगा स्वार रूट कितना जाएगा बच्चो 48 आजाएगा तो इस तरीके से आप यहां पे सोल कर सकते हैं तो करते हैं question number two के लिए question number two के लिए proceed करते हैं बच्चो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है चार्ट डिजिट में हम कैसे करते हैं आपको समझ में भी आ गया होगा अब मैं आपको जो बताने वाला हूँ इसमें चार्ट डिजिट का तो हमने बता दिया अब यह भी चार्ट यह भी सेम कोंसेट के बश्यवागों जो है यह हमारे पास कितने डिजिट का है तो इसको मैं आपको करना सिखा जखा हूँ किस तरी किसे आपको करना है तो जैसे कि बच्छो 529 आपको दिया सबसे पहले आप दो का पेर बनाएंगे एक सिंगल डिजिट बचा तो इसको सिं 2 x 2 कितना हो जाएगा तो 5 में से 4 जाके कितना बचेगा 1 बचेगा अब ऐसे मैंने आपको बताया था 2 प्लस 2 करेंगे तो कितना आएगा 4 और यह वाला पूरा पूरा पेर नीचे की तरफ हम नोट डाउन कर लेंगे इतने बास समझ में आ गई है अब आपको क्या करना है इ 9 होता है तो 9 इसी की उनिट डिश्ट पर आता है तो 49 9 जा अगर हम देखें तो 9 9 जा 81 यह तो नहीं बैठाएगा हमारे बास अगर मैं यहां पर 43 करूं मंटिप्लाइबाइब 3 क्यूंकि 3 x 3 कितना रहा 9 तो 33 जाकितना होता है 9 और 34 जाकितना हो जाएगा 12 तो इस तरीके से 129 बन जाएगा नहीं बन जाएगा तो यहां पर भी हम कितना लिखेंगे 3 और यहां पर भी कितना लिखेंगे 3 लिखेंगे तो यहां पर कितना जाएगा 129 तो इसका रिमेंटर भी हमारे पास 0 आ गया है तो हम यहां से बोल सकते हैं कि जो अंडर रूट हमारे पास 529 किसे करने हैं और यह तीन डिजिट का है यह सेम ऐसे ही होगा नाइन हंडड़ का बाकि आप सब जो है इन सब को प्रैक्टिस कीजेगा और मेरे को इनके अंसर कमेंट शेशन में जरूर बताने हैं